नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं शुरुआती में, वीडियो के शुरुआत में आपको एक Disclaimer देना चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे किसी पक्ष की बाजू यहाँ पे नहीं रखने वाला हूँ, किसी एक की तो बिल्कुल ही नहीं रखूँगा। मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ किसानों की। हमारा ये चैनल किसानों के हित के लिए बना है तो किसानों के हित के लिए ही चर्चा हो जाएगी। अगर आपको ये पसंद नहीं आती तो आप डिसलाइक भी दबा दे दबा सकते हो। और रही बात वो चर्चा क्या है, मेरे को आज का ये वीडियो अलग तरीके से क्यों बनाना पड़ रहा है, क्योंकि comment बॉक्स में बहुत सारी comment आ रही है कि अगर आपके सरकार ने तीन कृषि कानून को वापस ले लिया है तो आपके हिसाब से ये क्या सही हुआ है या फिर गलत हुआ है, क्योंकि पॉजिटिव comment भी आ रहे हैं और निगेटिव comment भी आ रहे हैं कि हमारे किसानों का ये तीन कानून वापस लेने से नुकसान हो गया है। और कुछ किसान कह रहे हैं कि भाई अच्छा हुआ कि भाई ये तीनों कानून वापस ले गए लिए गए, वरना हमारा बहुत सारा नुकसान हो भी सकता था। तो क्या सही है क्या गलत है, मेरे हिसाब से मेरे को क्या लगता है, ज़्यादा अध्ययन करने के बाद मैं आपको इस वीडियो में ज़रूर बताने वाला हूँ। तो बने रहे मेरे साथ वीडियो के अंत तक। मैं हूँ दिव्यराज और आप देख रहे हो निर्माता। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो दोस्तों, तीनों कृषि कानून वापस लिए गए। आपका स्वामीनाथन आयोग भी था जिसमें एमएसपी की ज़्यादा डिमांड थी, वो हाईलाइट था, वो जो डिमांड थी वो हाईलाइट थी। तो ये तीनों कृषि कानून क्या थे, ये वापस लिए गए, इसमें क्या अच्छाई थी क्या बुराई थी, इसके ऊपर आज हम नहीं बोलने वाले। हम तो किसान के हित में जो कानून है उसके ऊपर ही बोलने वाले हैं। आपको कोई मिसगाइड इस वीडियो में नहीं होने वाला है, ये आपको आगे जाकर पता भी चल जाएगा। तो स्वामीनाथन आयोग में भी एक डिमांड, यानी कि कानून के संबंध में ही ये चर्चा होने वाली है कि देखो स्वामीनाथन आयोग में भी आपको जो आपकी हक की जो दा हक के जो दाम होते हैं फसल के, वो मांगे गए, एमएसपी मांगी गई, तो वो भी आपको नहीं मिली आज तक। मतलब कई सदी मतलब कई सालों से ये डिमांड चल रही है कि भाई एमएसपी लगा दो, स्वामीनाथन आयोग लगा दो। अभी ये तीन कृषि कानून का भी एक मामला चल रहा है। कायदों में ऐसा कुछ उलट पुलट हो रहा है कि हमारे किसानों को भी कुछ सामान्य किसान होते हैं उनको तो कुछ समझ नहीं आता कि भाई ये कौन सा अच्छा वाला है कौन सा बुरा वाला है, क्या चल रहा है। तो देखो भाई, जो स्वामीनाथन आयोग है एमएसपी, तो वो भी पॉसिबल नहीं लगता है, मेरे हिसाब से नहीं लग रहा है। आपके हिसाब से क्या है मेरे को ज़रूर बताना। मैं भी एक खुद एक किसान हूँ, लेकिन एक बात समझ लो कि भाई आपका देखो भाई एमएसपी लगा दिया किसान किसानों के लिए, ये अच्छा ही होगा, हम किसानों के लिए तो अच्छा है। एमएसपी लगा देने के बाद उसमें भी भ्रष्टाचार तो होने ही वाला है, क्योंकि गलत मतलब एक बकवास खरीदारी दिखाई जाएगी और उसके ऊपर गवर्नमेंट से पैसा निकाला जाएगा और हमारे किसानों का नाम बदनाम होता रहेगा। तो एमएसपी लगाने के बाद भी हमारा कुछ अच्छा तो मेरे हिसाब से नहीं होने वाला है। तीन कृषि कानून वापस लिए गए, या अच्छा हुआ या फिर बुरा हुआ, इसके ऊपर तो मैं नहीं बोलने वाला, क्योंकि उससे कुछ फ़ायदा भी नहीं होने वाला है। इससे क्या होगा, मैं comment बॉक्स में देख रहा हूँ कि इससे हमारे बीच में ही झगड़ा हो रहा है कि भाई एक कहता है कि भाई अच्छा हुआ, एक कहता है कि भाई गलत हुआ, बहुत नुकसान हुआ हमारे किसानों का। भाई नुकसान तो सदियों से होता आ रहा है, आजकल की बात तो ये नहीं है। और इससे बड़ा नुकसान तो क्या हो सकता है जितना नुकसान हम सभी किसानों ने आज तक झेला है। तो ये वीडियो बनाने का कारण ऐसा कौन सी चीज़ है कि जिसको बनाने के बाद हमारे किसानों की जो अवस्था है वो बहुत ही अच्छी सुधार जाएगी, यानी कि एमएसपी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये तीन कृषि कानून है उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ऐसी कौन सा मार्ग है, तो उसके बारे में डिटेल में आपको बताने के लिए मैं आपको एक एक तरीके से समझाता हूँ कि भाई देखो, अगर आपके फसलों के दाम अगर बढ़ जाते हैं तो गवर्नमेंट क्या करती है, वो सामान्य जनता के लिए वो दाम सही से मिले, उनको कम दाम में वो मिले, तो पहले क्या करती है गवर्नमेंट उस उस चीज़ का, यानी कि आपका प्याज का उदाहरण ले लो, प्याज का एक्सपोर्ट पहले तो बंद किया जाता है। पहले वो क्या करती है, एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाकर उसका एक्सपोर्ट बंद करने की कोशिश करती है, और फिर भी दाम अगर कंट्रोल में नहीं आते तो पूरा का पूरा एक्सपोर्ट बंद करके देश में वो जो प्याज है वो वो घुमाने का काम करती है, यानी कि देश का माल देश में ही बेचने का काम करने से दाम कंट्रोल करने की कोशिश करती है। और फिर भी दाम अगर कंट्रोल में नहीं आते तो गवर्नमेंट क्या करती है, बाहर देश से कोई प्याज बुलाकर हम हमारे जो कस्टमर है हमारे देश के, जो भी सामान्य जनता है, उनको बेच दिया जाता है। तो इसमें क्या होता है, किसानों को एक लगता है कि भाई मेरा तो अच्छा वाला माल बिक बिकने वाला था, रेट भी बढ़ गए थे, लेकिन गवर्नमेंट ने दो गुने दाम से बाहर देश से लिया लेकिन मुझसे नहीं लिया। ये फीलिंग मेरे को भी आती है, आपको आती है या नहीं मेरे को comment में ज़रूर बताना। तो बात यहाँ पे क्या हो जाती है, गवर्नमेंट चिंता करती है सामान्य जनता की और किसान चिंता करता है खुद की, यानी कि भाई करना ही चाहिए, भाई भूखे प्यासे मरेंगे तो क्या होगा। तो देखो भाई, यहाँ पे क्या करना चाहिए गवर्नमेंट को, अब यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही बात करना चाहिए कि जो एक्सपोर्ट है वो जो एक्सपोर्ट के ऊपर जो गवर्नमेंट का कंट्रोल है वो हटा देना चाहिए। देखो भाई, प्याज ना खाने के कारण कोई भी आदमी मरता नहीं है। ये देखो, कुछ गिने चुने आलू हो गया या फिर दो चार ही सब्जियां ऐसी हो गई या कृषि कृषि प्रोडक्ट हो गए, उनके ऊपर ही एक्सपोर्ट का कंट्रोल होना चाहिए, बाकी के सब के सब कंट्रोल उठा देने चाहिए। चाहे वो आपका अंगूर हो गया, अनार हो गया, फलवर्गीय सब्जियों के ऊपर से कंट्रोल तो उठा ही देना चाहिए। इससे फ़ायदा क्या होगा ये हम अगले में जानने वाले हैं। तो दोस्तों ये कृषि कानून बनने से क्या होगा, एक्सपोर्ट का अगर कंट्रोल अगर गवर्नमेंट नहीं रखती है खुद के खुद से, अगर एक्सपोर्ट का कंट्रोल अपने आप हट जाता है तो इससे फ़ायदा क्या होगा, हमारे जो किसान है उनको सारी दुनिया में एक एक सपोर्ट मिल जाएगा आपका एक जो भी प्रोडक्ट है वो बेचने का, यानी कि जो भी पदार्थ है, जो भी उससे खेत से उपज आती है वो सब बेचने के लिए पूरी दुनिया का मार्केट उसके लिए खुला हो जाता है, जिससे क्या होगा वो पूरी दुनिया से अपनी जो एक आय वो कमा सकता है। इससे फ़ायदा क्या होगा भाई, देखो फ़ायदा तो बहुत है। तो पहले हम किसान के फ़ायदे के बारे में बात करेंगे। तो किसान का फ़ायदा ये है कि देखो भाई, एक्सपोर्ट अगर बढ़ता गया तो एक्सपोर्टर भी बढ़ेंगे, एक्सपोर्टर भी बढ़ेंगे, एक्सपोर्ट भी होगा और ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्टर का ज़्यादा मुनाफा हो जाए। जब एक्सपोर्टर में वालों में अभी देखो एक्सपोर्टर ज़्यादा नहीं है तो उनमें ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, लेकिन जब एक्सपोर्ट तेज़ी से बढ़ने लगेगा तब एक्सपोर्टर भी ज़्यादा से तेज़ी से बढ़ने लगेंगे, और जब उनमें अगर कॉम्पिटिशन होने लगेगा तो अपने आप किसानों को अच्छे दाम भी उस उन चीज़ों पर मिलने लगेंगे। तो इससे क्या होगा, किसानों का फ़ायदा ही फ़ायदा होने वाला है। एक्सपोर्टर से एक्सपोर्टर का भी फ़ायदा है और हमारे देश का भी फ़ायदा होगा। तो देश का फ़ायदा इस वजह से होगा कि जो बाहर से जो हमारा पैसा आ रहा है वो डॉलर में आएगा और डॉलर में आने की वजह से हमारा एक्सपोर्ट बढ़ने से हमारी उन्नति होने वाली। देखो भाई, चाइना हब है एक, जो भी चिप सेट वगैरह इलेक्ट्रॉनिक जो वाली जो चीज़ें बनाता है तो वो हब है। उन्होंने क्या किया, उस चीज़ को दबाया नहीं कि भाई मेरे देश में ये सस्ता मिलना चाहिए। उन्होंने पूरे जग के, वर्ल्ड के लिए उन्होंने वो चीज़ें सस्ती करा दी और वो आगे बढ़ रही। हमारे भारत देश में हमारा बेस तो कृषि है, तो कृषि को आप दबाने का काम कर रहे हैं तो उसे दबाने का काम ना कर उसे खुला छोड़ दीजिए। वर्ल्ड का जो भी मार्केट है उसे ओपन कर दीजिए किसानों के लिए। वो अगर ओपन हो जाता है तो किसानों को आय कमाने में भी आसानी होगी और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बाहर देश से अगर हमारे देश में आता है तो किसानों की उन्नति होगी और अगर किसानों की उन्नति होगी तो अपने आप पूरे देश की भी उन्नति हो जाएगी। इनडायरेक्टली सब ये चीज़ें होने वाली है क्योंकि हमारा देश कृषि प्रधान देश है। क्योंकि अभी आपने 2007 में जो मंदी आई थी उसमें भी देखा कि हमारा देश सबसे अलग बैठ गया था, मतलब ज़्यादा ऊपर भी नहीं ज़्यादा नीचे भी नहीं। अभी कोरोना काल में भी हमारा देश स्टेबल था, ज़्यादा भी स्टेबल नहीं हुआ क्योंकि कुछ हुआ उलट पुलट हुआ तो उसके बारे में नहीं बोलेंगे हम, लेकिन फिर भी ज़्यादा स्टेबल है। तो ये सब स्टेबल होने का कारण हम हमारा खाना खुद बनाते हैं, यानी कि हमारा देश कृषि प्रधान है। तो देखो भाई, अगर आपका एक्सपोर्ट पैसे अगर कंट्रोल उठ जाता है गवर्नमेंट का तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे होने वाला है। तो अगर ये बात अगर ये बात आप में से कोई वीडियो देख रहा है वो अगर गवर्नमेंट तक पहुंचा सके या फिर इस बातों पे ज़्यादा अध्ययन करके कोई कानून ला सके तो उन तक ये बात पहुंचानी बहुत ज़रूरी लगती है, मेरे को तो लगती ही लगती है। तो ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा उन किसानों तक, उन लोगों तक आप शेयर करके वो बात, भाई देखो वीडियो शेयर नहीं हुआ चलेगा, लेकिन ये जो बात मैं कह रहा हूँ वो तो शेयर होनी चाहिए, क्योंकि भाई एक्सपोर्ट का जो कंट्रोल होता है वही हमारे मार्ग में सबसे बड़ी रुकावट है। कैसे तो ये मैंने आपको वीडियो में अच्छी तरीके से बता दिया है। अगर ये एक्सपोर्ट की ये जो लाइन है, जो लक्ष्मण रेखा है, वो अगर वो टूट जाती है तो हमें कोई नहीं रोक सकता। हमारे देश के किसानों को उन्नति के मार्ग पे चलने से कोई रोक सकता है। ना ही उसको कर्ज माफ़ी की ज़रूरत होगी, ना ही उसको एमएसपी की ज़रूरत होगी, वो अपना मार्ग वो अपने से खुद बना लेगा। तो आपको इस विषय में आपको क्या लगता है मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। भाई इस विषय को आप गलत तरीके से मत लीजिएगा, मैंने मेरे तरीके से, मैं छोटा हूँ, मैं मैंने मेरे तरीके से मैं आपको कुछ बातें बताने की ज़रूरी समझा, इसलिए मैंने आज ये अलग तरीके से वीडियो बनाया है। इसका कुछ भी गलत अर्थ मत निकले निकालेगा। आप लोगों ने मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछा कि भाई आपका क्या कहना है इस विषय पर, तो मैंने सोचा कि भाई चलो खुल के बात करते हैं, आपसे वो बात नहीं करूँगा तो किससे करूँगा। तो चलिए अभी यहाँ पे ही हम रुक जाते, ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन मेरे हिसाब में, हिसाब से सबसे बढ़िया कानून तो एक्सपोर्ट के ऊपर होना चाहिए, क्योंकि हर एक किसान एक्सपोर्ट कर सकता है, वो क्वालिटी तो वो आसानी से। अभी तो भाई आप ही देखो अपने अगल बगल में ज़्यादा से ज़्यादा किसान अच्छी तरह की फसल बना ही लेते हैं, तो एक्सपोर्ट में क्या रुकावट आने वाली है। जो भी रूल्स है, रेगुलेशन है, वो तो हमारे जो नई जनरेशन आ रही है वो सीखते जा रही है। हमारे चैनल के माध्यम से भी आपको ज़्यादा सिखाया जाता है, तो उन तरीक़ों से ये एक्सपोर्ट करने का तरीका भी हमारे किसान खुद ब खुद अच्छी तरीके से सीख जाएंगे। तो आपको क्या लगता है मेरे को comment में ज़रूर बताना, और कुछ बुरा लगा हो तो भाई माफ़ कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।